तेजस्वी जी जब बार बार बोल रहे हैं जो सरकार इनकी बनने वाली है तो जब सरकार बन जाएगी तो, तो किसी दलित समुदाय को यहाँ रहने नहीं देंगे किसी अति पिछड़ा को नहीं जीने देंगे। कांग्रेस लालू यादव कांग्रेस यहाँ राजद का पिछलग्गू है। राजद का दिया हुआ प्रसाद ग्रहण करने का काम कांग्रेस करती है। कांग्रेस का अपना कोई कुबत नहीं है बिहार में। बिहार के अध्यक्ष जी के लिए तो लालवे जी कहे हुए हैं जो उन्होंने सोनिया गांधी से पैरवी करके इनको अध्यक्ष बनवाया है। ये बात छुपी हुई है क्या? ये तो पब्लिक डोमेन में है।
नमस्कार, मैं प्रशांत और आप देख रहे हैं the HD news. देखिए, आप सभी को पता है एक बड़ा भीषण कांड को अंजाम दिया गया है जिसमें 80 से अधिक घरों को जलाए जाने की खबर है। दबंगों के द्वारा एक दलित बस्ती को जलाकर राख कर दिया गया। अब इसको लेकर बिहार में राजनीति शुरू हो गई है। बिहार में एक तरफ जहां विपक्ष आरोप लगा रही है कि सरकार की विफलता है, तो वहीं सरकार में शामिल एनडीए के नेता जीतन राम मांझी ये आरोप लगा रहे हैं कि राजद के कार्यकर्ता और यादव लोग हैं जो उपद्रव मचा रहे हैं। इन्हीं सभी मुद्दों पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए जनसुराज के मुख्य प्रवक्ता संजय ठाकुर हैं। बातचीत करेंगे और समझेंगे कि सबसे पहले इस पूरे घटना को कैसे देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर अब राजनीति शुरू हो गई बिहार में।
देखिए, कोई क्या राजनीति करे न करे अलग बात है। ये नवादा ज़िले के देदौर गांव की घटना है, जहां 30-35 हमारे दलित परिवार के लोग, जिसमें मुशहर और चमार जाति के, रविदास जाति के लोग हैं, वो वहाँ बसे हुए थे, वहाँ घर बनाकर रह रहे थे। आपको मालूम है कि हमारे बिहार में सबसे ज़्यादा भूमिहीन अगर कोई है तो वो माझी समाज ही है और दलित रविदास समाज ही है, जिसके पास भूमि नहीं है, घर रहने की ज़मीन नहीं है। तो वो ज़मीन पर बसे हुए हैं। उन्नीस सौ पंचानवे से उस ज़मीन पर विवाद किया जा रहा है। उसी गांव के बगल के यादव परिवार के लोग हैं, कुछ पासवान परिवार के लोग हैं और कुछ नूनिया परिवार के लोग हैं, जिनकी उस पर ज़मीन है। और ये लोग दावा कर रहे हैं जो उनकी वह पुश्तैनी ज़मीन है, निजी ज़मीन है। और इन गरीबों का दावा है जो हम भूमिहीन हैं, ये ज़मीन परती पड़ी हुई थी, इसलिए हम इस पर बरसों से रह रहे हैं। मामला यही है। इस मामले में न्यायालय में मुकदमा भी चल रहा है। वो लोग जो ज़्यादा परिवार के लोग हैं वो कोर्ट में जा कर के अपना टाइटल सूट की लड़ाई लड़ रहे हैं। मामला अभी न्यायालय के विचाराधीन है और ये लोग बार बार उस पर कब्जा करके गरीबों को बेदखल करने का काम का प्रयास करते रहे हैं। ये पहली घटना नहीं है, इसके पहले भी दो बार घटनाएं उनके साथ हो चुकी हैं। ये लोग हमलावर रहे हैं, गोलियां चलाते रहे हैं, धमकाते रहे हैं और इन गरीबों को उजाड़ने का प्रयास करते रहे हैं। लेकिन प्रशासनिक दबाव से और सामाजिक अन्य अन्य वर्गों के लोग जो माझी और दलित समुदाय के साथ है, रविदास समुदाय के साथ है, जो उनका प्रोटेक्शन करता रहा है। ये लोग बार बार जादव जी लोग, उसमें कुछ पासवान जी भी हैं, कुछ नोनिया जी भी हैं, ये लोग गोली चला चला करके उस सबको धमकाते रहे हैं।
तो ये प्रयास हुआ और परसों की बात है, शाम में ये लोग बड़ी संख्या में हुजूम बना के गए हैं। उनका घर उजाड़ा है और पेट्रोल छिड़क छिड़क कर, मटिया तेल छिड़क छिड़क करके उनकी झोपड़ियों में आग लगाई गई है। बहुतेरे घर जला दिए गए हैं, लोग बेसहारा हो गए हैं। तो जन सुराज परिवार की टीम वहाँ पहुँच गई इस घटना पर और हमारे जो वहाँ बगल में कैंप चल रहे हैं नवादा में, हमारे कैंप के लड़के, हमारे कैंप के कार्यकर्ता वहाँ भोजन, राशन, सारी सामग्री लेकर के वहाँ गए हैं और दलित समुदाय के भाइयों के साथ उनका दुख बांट रहे हैं, उनके साथ मुस्तैद हैं और उनको भोजन पानी भी करा रहे हैं। कल जन सुराज की तरफ से पाँच सदस्यीय शिष्टमंडल, जो दलित समुदाय का ही शिष्टमंडल यहाँ से बनाया गया, भेजा गया है, जो जा कर के उन लोगों ने स्थिति का जायजा लिया है। वो आज रिपोर्ट सबमिट करेंगे। स्थिति का जायजा लिया है, लोगों का दुख बांटने का प्रयास किया है, लोगों के आंसू पोंछने का काम किया है और लोगों के बीच जनसुराज के हमारे सत्या जी और रामविलास पासवान जी और कई हमारे लोग हैं जो गए हैं वहाँ। पाँच सदस्यीय टीम है, मैं उनका नाम बता रहा हूँ। ये पाँच सदस्यीय टीम में आपको Ramvilas Paswan ji, ex administrative officer GOB, Gajendra Manjhi ji, special and political activist Jan Suraaj, Ramchandra Ram ji, retired DSP, Anil Kumar Arja ji, retired deputy collector, Sanjay Bharti ji, advocate Patna high court, Satyendra Kumar Satya ji, प्रवक्ता जनसुराज और कर्नल जेपी सिंह जनसुराज मुख्यालय का दल, आठ सदस्यीय दल वहाँ गया और स्थिति का अवलोकन किया है। लोगों के आंसू पोछे हैं, लोगों की समस्याएं सुनी हैं। ये इन लोगों ने बताया हमारी टीम को कि वहाँ ये लोग जबरन इन दलितों को उजाड़ना चाह रहे हैं। अब इसके लिए इतना हम लोगों का प्रयास जो इतना कारगर हुआ है, इस पर सरकार भी चौकन्ना हो गई है और वहाँ के जिला प्रशासन को निर्देश दिया गया है। शायद जिला प्रशासन अब वहाँ उस भूमि का पर्चा काट कर उन गरीबों को देने की बात कर रही है। अगर पर्चा दे देती है तो ये जनसुराज की बड़ी सफलता मानी जाएगी। हम लोगों का प्रयास है कि वहाँ जो मुशहर समाज के लोग और रविदास समाज के लोग जो वहाँ बसे हुए हैं, उनको वहाँ रहना चाहिए, बसे रहना चाहिए और उनको ज़मीन का पर्चा मिलना चाहिए ताकि वो उनको फिर दोबारा इन दबंगों द्वारा प्रताड़ित न किया जाए। और इन दबंगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है, कार्रवाई हो रही है, कुछ लोग गिरफ्तार होने वाले हैं, छापेमारी चल रही है। प्रशासन को से अनुरोध करे, जनसुराज का अनुरोध है, अपील है, बिहार सरकार से भी अपील है कि इस पर इमीडिएट एक्शन लिया जाए और हमारे दलित समुदाय के लोगों को बचाने का काम किया जाए, उनको भूमि आवंटित करने का काम किया जाए और जिन दबंगों ने उन पर गोलियाँ चलाई हैं, उनके घर जलाए हैं, उजाड़े हैं, उनको कड़ी से कड़ी सजा मिले और उनकी गिरफ्तारी सुनिश्चित हो।
मांझी जी केंद्रीय मंत्री हैं, वो कह रहे हैं कि यादव समाज के लोग उत्पात मचा रहे हैं।
एकदम ठीक बोल रहे हैं। मांझी जी को इस पर स्टेप लेना चाहिए। मांझी जी उसर समाज से भी आते हैं और बड़े नेकदिल इंसान हैं, तो उनको बिहार सरकार पर, आदरणीय नीतीश कुमार जी पर और बिहार सरकार के हुक्मरानों पर उनको दबाव बनाना चाहिए, भारत सरकार पर उनको दबाव बनाना चाहिए। कहना चाहिए कि साहब उन गरीबों को जो उजाड़ने का काम हुआ है, जिसने घर जलाया है, जिसने उसके आशियाने बर्बाद किए हैं, उसके विरुद्ध कठोरतम कार्रवाई हो। ये राजद वाले लोग और ये, ये तो बराबर उत्पाती लोग ही हैं। राजद का काम ही है गरीबों को, दलितों को, शोषितों को, पीड़ितों को, अकलियतों को, सबको परेशान करना। ये तो सबको ठगने का काम करती है। खाली लंबा लंबा भाषण करके ये सब समाज में विद्वेष पैदा करने का काम करेगा। ये अगड़ी पिछड़ी की बात खाली करेगा, ये बात खाली लबरई के समाजवाद की करेगा। और सबसे ज़्यादा शोषित पीड़ित जो वर्ग है, दलित समाज है, उसी को ये तंगो तबाह करता है इनका लोग। अभी सरकार नहीं बनी तब तो वहाँ सैकड़ों ज़्यादा बंदूक और लाठी फरसा गोली बंदूक लेकर के दलित घरों को, तीस पैंतीस घरों को जला दिया, उजाड़ दिया। और जब इनकी तेजस्वी जी जब बार बार बोल रहे हैं जो सरकार इनकी बनने वाली है, तो जब सरकार बन जाएगी तो, तो किसी दलित समुदाय को यहाँ रहने नहीं देंगे, किसी अति पिछड़ा को नहीं जीने देंगे, किसी गरीब को नहीं जीने देंगे। इन लोगों का यही काम है। ये लोग जब जब शासन में आया है तब तब बिहार में उपद्रव हुआ है, बिहार में सामूहिक हिंसा हुई है, बिहार में बलात्कार, डकैती, लूट, अपहरण का कारोबार उद्योग के रूप का लेता रहा है। ये पंद्रह बरस का लालू राजद का आतंक राज छुपा नहीं है बिहारियों से।
आज बिहार में कांग्रेस और भाजपा इस मुद्दे पर उलझ गई। कांग्रेस कह रही है कि सभी को घर बना के दे सरकार, तो भाजपा के तरफ से कहा गया है कि कांग्रेस इस पर राजनीति ना करे, किसी को घर तो दिया नहीं, राजनीति कर रहे हैं।
देखिए कांग्रेस क्या बोल रही है, कांग्रेस यहाँ तो कुछ है नहीं, यहाँ तो कांग्रेस माने लालू यादव। ये कांग्रेस तो यहाँ राजद का ना ना वो कुछ नहीं है, बेकार झूठ बोलता है लोग।
कांग्रेस लालू यादव कैसे, कांग्रेस अलग पार्टी है।
कांग्रेस लालू यादव, कांग्रेस यहाँ राजद का पिछलग्गू है। राजद का दिया हुआ प्रसाद ग्रहण करने का काम कांग्रेस करती है। कांग्रेस का अपना कोई कुवत नहीं है बिहार में। राहुल गांधी और प्रियंका गांधी तो लालू यादव के सामने में बोलिए नहीं रहे हैं साहब। आप कह रहे हैं जो कांग्रेस का अपना वजूद है, अपना पार्टी है, देखे नहीं पार्लियामेंट चुनाव में। हाँ, प्रियंका जी या राहुल जी ज्वाइन कराए थे पप्पू यादव के पार्टी का मिलन समारोह कराते दिल्ली में, लालू यादव टांग लगा दिया जामवंत की तरह, जो इसको टिकट नहीं मिलेगा तो नहीं दिया, टिकट नहीं लेने दिया। कांग्रेस ने हिम्मत नहीं किया जो उसको सिंबल थमा गया। आप औकात नहीं देख रहे हैं।
कांग्रेस तो कहने लगी कि सदस्य ही नहीं है पप्पू मेरे।
नहीं नहीं, क्या कहेंगे ये कांग्रेस के बिहार के अध्यक्ष जी? बिहार के अध्यक्ष जी के लिए तो लालवे जी कहे हुए हैं जो उन्होंने सोनिया गांधी से पैरवी करके इनको अध्यक्ष बनवाया है। ये बात छुपी हुई है क्या? ये तो पब्लिक डोमेन में है। आप लोग सब सब लोगों के पास रिकॉर्ड है इसका। लालू यादव ने तो क्लियरली कहा था कि हमने पैरवी करी सोनिया जी से तो अखिलेश जी को अध्यक्ष बनाया गया। तब आप समझ सकते हैं जो कांग्रेस उनकी जेबी में यहाँ बिहार में है, वो जिसको चाहते हैं उसी को जहाँ से चाहते हैं वहीं से टिकट दे सकते हैं। बाकी कांग्रेस की अपनी कोई मर्जी नहीं रहती है, इसलिए कांग्रेस क्या बोलेगा, अब भारतीय जनता पार्टी क्या बोलेगा? वो तो और खतरनाक जीव है, वो, वो दुमुहा सांप है। जब मौका लगेगा तो हूँ हूँ करेगा, जब मौका लगेगा तो ना ना करेगा। ये उसकी फितरत है, उसकी हिम्मत नहीं है जो वो बोल दे। इतना बड़ा, इतनी बड़ी घटना हुई है, दलित समुदाय के 35 परिवारों को उजाड़ दिया गया है, उसके घरों को आग लगा दिया गया है। साहब, मेरे पास सारी तस्वीरें हैं, किस तरह से जलाया गया है, किस तरह से उजाड़ा गया है। अकेला एकमात्र जनसुराज परिवार है जो उसके घटना के तुरंत बाद घटनास्थल पर पहुंचता है और उन पीड़ित परिवारों की मदद करता है, उनको भोजन देता है, उनको बिस्कुट देता है, उनको चाय देता है, उनको खाना बना हुआ तैयार खाना ले जा करके खिलाता है। ये Jan Suraaj ही सेवा कर रहा है लगातार परसों से, जिस दिन से घटना हुई है उस दिन से। अभी भी हमारा कैंप वहाँ रुका हुआ है और सब दलितों के साथ हम लोग भोजन, राशन और विश्राम की व्यवस्था कर रहे हैं साहब, टेंट लगा के उनको आराम दे रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी में अगर साहस है, इनके दो दो डिप्टी सीएम हैं, क्यों नहीं एक्शन ले रहे हैं? क्यों नहीं वहाँ के कलेक्टर को कह रहे हैं जल्दी पर्चा काट के दो, जल्दी इसको इसको डिस्पोजिशन करने की साजिशें तीन तीन बार हुई है साहब। इसके पहले भी लोग गोली चलाए हैं उस गरीबों पर, उसके पहले भी गोली चलाए हैं गरीबों पर। ये लोग दावा कर रहे हैं कि ये ज़मीन इन ज़्यादा परिवार के लोगों की है, इसलिए चाह रहे हैं कि हमारा डिस्पो सर्वे हो रहा है, आ, ज, जल्दी इसको हम खाली करावे।
क्या लगता है इस वक्त जो विवाद है कहीं सर्वे के कारण ट्रिगर तो नहीं हुआ?
हाँ, सर्वे के कारण है विवाद। सर्वे जो टीम गई है, अब उसमें जिसका जो ज़मीन है उसको कागज़ बनाना है, और जिसका पोजीशन होगा, ज़मीन मालिक कोई हो, अगर बरसों से किसी का पोजीशन होगा, घर द्वार बन के वहाँ रह रहा होगा, तो उस पोजीशन के आधार पर सर्वे को रिपोर्ट बनाना है, जो बकब्जे फलाना लिखना है खतियान में, तो ये बकब्जे न लिखा है, इसके लिए ये गोली चली है, इसके लिए ये हंगामा हुआ है जो भाई हमारी ज़मीन है इसको बेदखल कर दो, गरीब जाएगा कहाँ, वो तो भूमिहीन है। अगर उस उसने घर बना के रह रहा है बरसों से, तो उसको तो उसका पर्चा दे देना चाहिए ना। क्या कर रहा है अंचल अधिकारी, क्या कर रहा है वहाँ का कलेक्टर, वहाँ का एसपी?
इसलिए ये भारतीय जनता पार्टी घड़ियाली आँसू बहाने का काम करती है ऐसे मौक़ों पर। इनके राज में हत्या हर दिन हो रही है। इनका अपना भाजपा का नेता की हत्या हो गई पटना शहर में साहब, और इनके मुँह से बकार नहीं निकला। देखे नहीं है अभी ना भाजपा के नेता की हत्या हुई है आज से बीस दिन पहले सिटी, पटना सिटी में।
सिटी में। दो दो।
दो दो, तब आज तक कोई बयान आया ये सम्राट चौधरी पगड़ी वाले नेताजी का? आज तक यही विजय बाबू जो लंबा लंबा बोलते हैं, जो prashantkishor जी इवेंट मैनेजमेंट करते हैं, तो ये मैनेजमेंट क्या है? या तो ये लोग साजिश करके हत्या करवा रहा है अपने विरोधी कार्यकर्ताओं का, और नहीं तो अगर, अगर हत्या उसकी हत्यारों ने की है तो आप अगर सरकार में हैं तो आप उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करिए, सरकार को धमकाइए नीतीश कुमार को, जैसा आप कार्रवाई करो, अपराधी को गिरफ्तार करो। ये सब खत्म है। जैसन नीतीश कुमार तैसन भाजपा, ये दोनों गलबहिया करके सरकार चला रहा है, मलगजरी चाव रहा है नेता सब। दिन भर अफसर के ट्रांसफर पोस्टिंग में कैसे हम उगाही करें, यही धंधा इनके मंत्रिमंडल के लोग कर रहे हैं। इससे अधिक इन लोगों का दायरा नहीं है। ये गरीब तो बनाइए दे बिहार को, दरिद्र राज बना दिया ये सब।
चलिए, तो हम बातचीत कर रहे थे नवादा के उस महाकांड पर जिसमें देदौर गांव में जो महाकांड हुआ, जिसमें कई घरों को जलाकर राख कर दिया गया, कई दलित परिवार के लिए अब छत नहीं है, वो लोग बिना छत के हैं, खाना की कमी है, ये सब कुछ झेल रहे हैं।
देदौर, देदौर गांव।
ऐसे में एक बड़ा चीज़ यहाँ पर निकल कर आया, जब हमने बातचीत की जनसुराज के मुख्य प्रवक्ता sanjaythakur से, उन्होंने दावा किया कि इसमें कहीं ना कहीं जो जमीन सर्वे इस वक्त हो रहा है उसके कारण ये पूरा मामला ट्रिगर हुआ है। आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट सेक्शन में रखिएगा और जुड़े रहेगा the HD News के साथ। धन्यवाद।